आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 2 history honours का पेपर थ्री। पेपर थ्री का ये चैप्टर सिक्स है और चैप्टर सिक्स हम लोग तुगलक वंश के बारे में पढ़ रहे थे, इसका objective question देख रहे थे। आज ये objective question हम लोग को खत्म हो जाएगा। ये भाग दो है, इससे पहले भाग वन हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ लिया। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से देख सकते हैं। इसी चैनल पर प्ले लिस्ट बना हुआ होगा, वहां से भी देख सकते हैं। आज ये objective question का क्लास पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और तुगलक वंश भी खत्म हो जाएगा। इसके बाद हम लोग अगले अगले इसके बाद हम लोग अगला चैप्टर देखेंगे। ये चैप्टर का कितना है, चैप्टर जो सिक्स है ये। इसके बाद हम लोग कौन सा पढ़ेंगे, चैप्टर सेवन पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। जल्द ही पेपर थ्री को खत्म करके पेपर फोर स्टार्ट करना है। बहुत सारे बच्चों का ये सवाल था कि पेपर फोर कब स्टार्ट करेंगे, पेपर फोर कब स्टार्ट किया जाएगा। तो जैसे ही ये पेपर थ्री खत्म होगा, कुछ ही दिनों में पेपर थ्री खत्म हो जाएगा और पेपर थ्री खत्म होते ही हम लोग पेपर फोर स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। हम लोग का ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि थट्टा जाते समय किस सुल्तान की मृत्यु हुई थी। थट्टा, थट्टा कहाँ है, सिंध में है, ध्यान रखिएगा, सिंध थट्टा। थट्टा जाते समय किस सुल्तान की मृत्यु हुई थी, गयासुद्दीन तुगलक की, तैमूर की, नसीरुद्दीन महमूद शाह की या मोहम्मद बिन तुगलक की। तो थट्टा जाते समय मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी, ध्यान रखिएगा। किसकी मृत्यु हुई थी, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो गई थी थट्टा जाते समय। यहाँ एक विद्रोह को दबाने के लिए जा रहा था। थट्टा कहाँ पर है, ये थट्टा जो जगह है ये सिंध में है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उस समय ये दिल्ली सल्तनत के ही क्षेत्र में आता था, लेकिन ये दिल्ली सल्तनत के क्षेत्र सब अलग होने लगा था, तो इसी विद्रोह को दबाने के लिए गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, दफ्तर ए रोजगार किसने बनवाया था। यह एक संस्था है, ध्यान रखिएगा। इस संस्था का निर्माण किसने करवाया था रोजगार के लिए, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, नसीरुद्दीन महमूद शाह या मोहम्मद बिन तुगलक। तो ये जो दफ्तर या रोजगार है इसकी शुरुआत फिरोज शाह तुगलक ने की थी, ध्यान रखिएगा। इसकी शुरुआत कौन को किसने किया था, फिरोज शाह तुगलक ने किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में कहाँ का यात्री आया था। मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में अफ्रीका का, अमेरिका का, जापान का या चीन का। तो मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में अफ्रीका का एक यात्री आया था, अफ्रीका का एक यात्री आया था जिसका नाम था इब्न बतूता। इब्न बतूता, ध्यान रखिएगा, इब्न बतूता नाम था उसका, बहुत ही तेज था इब्न बतूता। इसने इतिहास भी लिखा है, ध्यान रखिएगा, इतिहास किसके बारे में, मतलब विस्तृत एक वर्णन किया है मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, तुगलक वंश के बारे में भी इसने वर्णन किया है। और मोहम्मद बिन तुगलक की जो नीतियाँ होती थी, जैसे कई नीतियाँ तो इसका ऐसे ही फेल हो गया था, कई जो भी नीति निर्माण करता था, ये नीति का जो भी निर्माण करता था, कई इसके नीति फ्लॉप हो गए, जैसे राजधानी परिवर्तित करना या सांकेतिक मुद्रा चलाना, सांकेतिक मुद्रा चलाना या गंगा यमुना दोआब पर कर वृद्धि करना, ये सारे इसकी नीति फ्लॉप हो रहे थे। तो ये सब के बारे में वर्णन किया है किसने? इब्न बतूता ने, ध्यान रखिएगा। एक बार ये कराचील का, कराचील अभियान के बारे में, कराचील अभियान के बारे में भी इब्न बतूता वर्णन किया है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक, निम्न में से किस शासक ने किसानों का कर्ज माफ किया था? किसानों का कर्ज किस शासक ने माफ किया था? गयासुद्दीन तुगलक ने, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक या डी इनमें से कोई नहीं। तो ये फिरोज शाह तुगलक ने किसानों का कर्ज माफ किया था, ध्यान रखिए। किसानों का कर्ज क्यों माफ किया था? इसलिए किसानों का कर्ज माफ किया था ताकि और ज्यादा किसान, देखिए एगो तो अकाल पड़ जाता था, ध्यान रखिएगा, अकाल पड़ जाता था, तो किसानों का कर्ज माफ करने से ये हुआ कि किसान क्या हुए, दोबारा से फिर अपना फसल को उगाए, दोबारा से फिर फसल उगाने का उनको प्रोत्साहन मिला। अगर मान लीजिए इसने अपना कर कम नहीं किया होता, अकाल पड़ा हुआ है, तो किसान कर देंगे कहाँ से? तो किसान सोचते कि लो हम जब हमारे पास कुछ है ही नहीं और अकाल भी पड़ा हुआ है, राजा कर मांग ही रहे हैं, तो ये फसल कहाँ से उपजाते अपने पास किसान, इनके पास कहाँ से पैसा आता। इसीलिए इसने क्या किया, कर माफ कर दिया, जिसके कारण किसान दोबारा क्या किए, अपना फसल उपजाए। ध्यान रखिएगा, आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए, राज्य की आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए इसने कर माफ कर दिया। तो कर माफ करने से हुआ ये किसानों ने जब फसल उपजाया तो फिर वो कर मिल गया, इसको कर मिल गया जब किसानों का फसल अच्छा हुआ तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, टोपरा और मेरठ के दो अशोक का स्तंभ लेख दिल्ली कौन लेकर आया था? दो गो अशोक का स्तंभ लेख था, ये दिल्ली कौन लेकर आया था? फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो ये फिरोज शाह तुगलक था, ये, ये जो फिरोज शाह तुगलक था, इसने क्या किया था, टोपरा और मेरठ के स्तंभ लेख, दो गो स्तंभ लेख को दिल्ली लेकर आ गया था। कहाँ पर लेकर आया था? दिल्ली। ये सम्राट अशोक के स्तंभ लेख थे, ये दोनों स्तंभ लेख को उखड़वाया, कहा कि यहाँ से उखाड़ो, टोपरा और मेरठ से उखाड़ो और कहाँ पर ले चलो, दिल्ली में लेकर चलो। तो ये दिल्ली में लेकर चला आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, होली के सार्वजनिक उत्सव में भाग लेने वाला दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान। दिल्ली सल्तनत का कौन प्रथम सुल्तान था जिसने होली के त्योहारों में सार्वजनिक रूप से भाग लिया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने, ध्यान रखिएगा। किसने? मोहम्मद फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी, मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने भाग लिया था होली के त्योहार में सार्वजनिक रूप से भाग लेने वाला ये प्रथम दिल्ली सल्तनत का शासक था मोहम्मद बिन तुगलक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा किस नाम से जानी जाती है? फिरोज शाह तुगलक जो है उसकी आत्मकथा किस नाम से जानी जाती है? तारीख ए फिरोज शाही, फुतुहात ए फिरोज शाही, तुगलकनामा, डी इनमें से कोई नहीं। फुतुहात ए फिरोज शाही के नाम से इसकी आत्मकथा जानी जाती है। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, दिल्ली से दौलताबाद राजधानी किसने परिवर्तित किया था? गयासुद्दीन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या डी इनमें से कोई। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने आपको पता ही है दिल्ली से दौलताबाद राजधानी लेकर गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दिल्ली से दौलताबाद राजधानी किसने परिवर्तित किया था? मोहम्मद बिन तुगलक, ध्यान रखिएगा, मोहम्मद बिन, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला कौन सा क्वेश्चन है? इब्न बतूता को काजी किसने नियुक्त किया? मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक या डी में से कोई नहीं। तो मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आया था। मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में कौन आया था? इब्न बतूता, जो कि अफ्रीका का था, अफ्रीका का यात्री था, ये बहुत तेज था, तो इसको क्या कर दिया, मोहम्मद बिन तुगलक अपने दरबार में रख लिया और इसको काजी नियुक्त कर दिया। क्या नियुक्त किया? काजी। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, नसीरुद्दीन महमूद शाह। नसीरुद्दीन महमूद शाह जो था वो तुगलक वंश का अंतिम शासक था। तो जितना भी इसमें का objective question था ये महमूद, नसीरुद्दीन महमूद शाह इसका आंसर हो जाएगा। इसमें का objective question इस चैप्टर में का चैप्टर जो सिक्स है इसका objective question पूरी तरह से कंप्लीट हो गया, तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा। और इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है और कुछ इंपॉर्टेंट है भी इसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो उसको जब हम ये चैप्टर, जब ये देखिए ध्यान समझिए, जब ये आ, पेपर थ्री है, पेपर थ्री खत्म हो जाएगा, पेपर थ्री खत्म हो जाएगा, उसके बाद पेपर फोर पढ़ाएंगे वो भी खत्म हो जाएगा। जब दोनों खत्म हो जाएगा उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट हम क्वेश्चन करवाते हैं, इसमें से पेपर थ्री में से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे, पेपर फोर में से भी। तो ये चैप्टर से तुगलक वंश वाले चैप्टर से भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा सब्जेक्टिव और objective करवा देंगे। तो इस, इसीलिए इसमें का सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम नहीं करवाएंगे, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जब करवाएंगे उसी समय हम करवा देंगे। तो इसके बाद हम लोग चैप्टर सेवन शुरू करेंगे। आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा कि इसमें से कितना क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से ही याद था। आप यहाँ पर कमेंट में करके जरूर बताइएगा कितना क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से ही याद था। तो हमें तो समझ में आ गया होगा। अब इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हमें तो समझ में आ गया है।